ABPS news.
ABPS news team का अगला पड़ाव जनपद संभल के ब्लॉक असमोली में स्थित भटपुरा गांव पड़ा। वर्तमान में गांव के विकास के लिए ग्रामवासियों ने जगराम सिंह को प्रधान के रूप में चुना है। लगभग 5000 की आबादी वाला यह गांव जिला मुख्यालय से 52 किलोमीटर दूर, तो वहीं ब्लॉक से इस गांव की दूरी मात्र 7 किलोमीटर ही है। लगभग 2135 वोटर वाला यह गांव विकास के पथ पर अग्रसर है। वर्तमान समय में गांव में लगभग 419 राशन कार्ड धारक हैं। बात अगर शिक्षा के स्तर की की जाए तो गांव की प्राइमरी पाठशाला व जूनियर हाई स्कूल में लगभग 180 बच्चे अध्ययनरत हैं। गांव में पेयजल व्यवस्था दुरुस्त करने के लिए 17 हैंडपंप लगे हुए हैं, जिसमें से वर्तमान प्रधान द्वारा 4 नल रिबोर कराए गए हैं। इसी के साथ बिजली व्यवस्था दुरुस्त करने के लिए गांव में विद्युत पोल, ट्रांसफार्मर व साथ सोलर लाइट भी लगी हुई हैं। बात अगर विकास कार्यों की की जाए तो वर्तमान प्रधान द्वारा गांव में 6 सीसी टाइल्स रोड, खडंजे, स्कूल में मरम्मत कार्य व पानी निकासी के लिए नाली का भी निर्माण कराया गया है। इसी के साथ ही वर्तमान प्रधान की देखरेख में गांव में स्वच्छ भारत मिशन के तहत 183 इज्जत घर का भी निर्माण कराया गया है। ABPS news team से बात करते हुए ग्राम प्रधान ने गांव में पानी निकासी के लिए नाला, स्वास्थ्य केंद्र, जूनियर हाई स्कूल, आंगनबाड़ी केंद्र, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत 100 आवास, स्वच्छ भारत मिशन के तहत 100 इज्जत घर, सीसी टाइल्स रोड व खडंजे के निर्माण की मांग राज्य व केंद्र सरकार से की है।
विश्वास कुमार श्री ग्राम प्रधान, पुत्र ग्राम प्रधान, सब जो ईमानदारी से जो धनराशि आई है उसका सब हमने सब ईमानदारी से सबका काम कराया। और सब सीसी टाइल है, जैसे सौर लाइट हैं और लाइट हैं और 180 शौचालय हैं, ये सब हमने सब निर्माण कराया इनका। और सब 2011 में हमारे कोई सूची, आवासों की सूची नहीं आई, तो हमारे सूची कोई आवास नहीं बना।
2011 में अब आई कोई नहीं आया था हमारे।
और जैसा आप शीशे और क्या सीसी टाइल हैं न, सौर ऊर्जा है, ये सब हमने लगवा दी हैं।
लगवा दिया है।
न अस्पताल है, न कोई कुछ नहीं है।
सरकार से अपील है,
सफेद सरकार से अपील है साहब,
कि हमारे जूनियर हाई स्कूल स्वास्थ्य केंद्र बनवाया जाए।
हमारे जूनियर हाई स्कूल स्वास्थ्य केंद्र बनवाया जाए।
जी, मैं अनीता बंसल, मैं भटपुरा ग्राम पंचायत की नागरिक बोल रही हूँ। यहाँ की पहले जो सड़कें थी वो बिल्कुल बेकार थी। अब हमारे यहाँ के जो प्रधान हैं वो अच्छा काम करा रहे हैं। थोड़ी और सुविधा रह गई हैं, वो अब पूरी हो जाएंगी आगे को।
पहले बहुत गार सी थी।
जो पहले थी वो बेकार थी, अब अच्छी हो चुकी हैं।
सब रास्ते बढ़िया हो गए।
सब रास्ते बढ़िया हो गए हैं। प्रधान जी अच्छा काम कर रहे हैं।
हरिओम शर्मा, इसी भटपुरा गांव का रहने वाला हूं, यहाँ का नागरिक हूं। और ये जो आप सड़क देख रहे हैं ये पहले बहुत ख़राब थी और इस समय बड़ा अच्छा रास्ता हमारे प्रधान जी जगराम सिंह ने बड़ा अच्छा काम किया है। और बड़ा इसमें बहुत पहले बहुत गार था बहुत, अब तो बिल्कुल बढ़िया हो गया है।